तुम चल्दे के लिए तयार हो? है माम बैया आज हम लोग कहा जा रहे हैं? खाना खाने चलते हैं इन सब को यहां से हटाओ यह लोग मुफ में यहां किताबे पड़ रहे हैं समझ गई मुझे माफ कीजिएगा माफ वी चाती हूँ जड़ा आप एक मिनिट हटेंगी सब चली गई हाँ मुझे पता है अरिकल टीवी पर एक्शिन कामिन का स्पेशल एपिसोड आने वाला है अच्छा वो मैंने यह मैगजीन देख ली कल में टीवी ज़रूर देखूंगा अब हम क्या करें यह लड़का फिर आ गया चल्दी बताईए मैडम मैं कुछ नहीं जानती तुम्हें इसे बगाना होगा पर ऐसा करना आसान नहीं है आप यह अच्छी तरह जानती है मैं कुछ नहीं जानती इसे बगाओ ठीक है अरे वो लड़का कहा है अरे यहां तो बहुत भीड़ है उमीद है ओके इस बात को समझेगी आईए आपका स्वागत है माम माम वो क्या चीज़े है अच्छा वो वो तो नए साल पर घर सजाने की चीज़े है बेटा अरे कहां जा रहे हो यहां आईए आपको काफी समान मिलेगा जिससे आप अपना घर सजा सकते हैं वो भी काफी कम दामो में अरे दीदी, आप यहां क्या कर रही है तुम यहां क्या कर रहे हो, प्लीज यहां से चले जاؤ मुझे बहुत मुश्किल से नौक नी मिली है, मुझे अपना काम करने दो तुम जाओ, यहाँ से चलो बेटा, डैड आज शाम को ये सब चीजे लेकर आएंगे हाँ, अब क्या हुआ मुझे लगता है दीदी चाहती है कि हम यहाँ से कुछ खरीदे, क्यों दीदी मैं ठीक है रहा हूँ ना मैंने ऐसा तो कुछ भी नहीं का मिच्जी, हाँ, कैसे हो शिंचे, यहाँ बहुत भीड है, अगर थोड़ी दे भी और रह जाता तो बहुत मुश्किल हो जाती अच्छा वाई है, यहाँ से चला गया, वरना इस काम से भी मुझे हाँ दोना पड़ता बेबी को किसके पास छोड़ कर आई हो, सर्तोशी उसका ध्यान रख रहे हैं यह तो बहुत अच्छी बात है, वैसे पतियों को भी थोड़ा बहुत ऐसे काम आने चाहिए नहीं तो हम लोग बाहर घूमने आ ही नहीं पाएंगे, तुम्हारे क्या खयार है इस बारे में बोलो हाँ, यह तो तुम बिल्कुल सही कह रही हो, आज का क्या प्रोग्रम है? आज हम लेडीज एक साथ नहीं सार के पाती अरे, यह मैंने शिंचन के सामने क्या कह दिया? आप लोग नहीं चाहते कि मैं आपके साथ चलूँ हा? नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है लीजी है, हम पहुँच गएं आप लोग इस तरफ आईए? कैसी लगी जगा? यहाँ खाना खाने में मज़ा आएगा यह लोग इतनी महेंगी जगा पर क्या करने आयोंगी? क्या हुआ, माम? अरे, कुछ नहीं, बेटी चलो, हम अपने पाठी शुरू करते हैं अच्छा, बताओ, क्या खाओगी? हमें चाहेए तो कोल्डरिंग और ठेक है? अरे, मेरे लिए एक बड़ी बाठल औरंजूस की शिंचैन, फिर तुम खाना नहीं खा पाओगे यह दिखो, पालक वाली डिश इसे मैंने कभी नहीं खाया, क्या इसे ट्राइ करें? पर इसका टेस्ट देरी के लिए माफी चाहती हूँ, यह लीजे आपी पालक वाली डिश लगता है, यह यहाँ की मश्यूर डिश है यह अच्छी लग रही है अरे, शिंचैन अरे, यह क्या कर रहे हो? हमें माफ कर दीजे, प्लीज अरे, कोई बात नहीं नमस्ते आउंटे, आप कैसी है? अरे, नेनी, तो भी हाँ किसके साथ आई हो? अरे! माफ कीजिएगा, हमारी वज़े से आपको तकलीफ हो रही है अरे, नहीं, सब के साथ खाने में तो और मसाता है और खाने का बिल भी कमाता है, ठीक है न मैने? नहीं, नहीं, बेटा, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है हम लोग पहांच गए है? मगर प्रिंसिपल सर, आप तो कह रहे थे कि आज हम किसी महंगे रेस्टराउंट में खाने वाले हैं शायद आप लोग नहीं जानते हैं कि इस जगह का खाना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है मुझे तो यही ठीक लग रहा है, चलो अंदर चलते हैं मगर मैं तो सोच रही थी कि हम किसी साउथ इंडियन रेस्टराउंट में जाने वाले हैं अगर आपने यहाँ चलना चाहते हैं तो ठीक है आपको अच्छे से पता है ना, अगर हम वो खाना काएंगे तो बहुत पैसे खर्चोंगे अच्छा अच्छा ठीक है, यह नए साल की पार्टी है, हमें अंदर चलना चाहिए, चलिए तुमने आने में देर कर दी, बताओ तुम्हें क्या खाना है अच्छा तो तुम कुछ और खाओगी, यहां हर चीज मिलती है, तुम्हें जो कुछ पसंद हो बता दो शाहिपनी, अच्छा अच्छा और क्या, आज तो यहाँ जादा ही रौनक है और तुम क्या खाओगे, मैंने सोचा नहीं, तो सोच लो न, प्रिंसिपल सर, प्रिंसिपल सर आप बैठिये, हमें माफ कर दीजिए, हम लोग बिन बुलाएं महमान है यहां नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, आप लोगों से मिलकर अच्छा लगा अरे, नहीं नहीं की माम कहां चली गई, शायद वो वाश्रूम गई है अरे, मुझे भी वह जाना है, जाओ और जल्दी वापस आना, ठीक है अरे बाद, अब मैं गाना गाऊंगा, सब लोग शांत हो जाई है, सब लोग, मैं शुरू कर दो जा रहा हूँ मैं या माम के साथ पार्टी कर रहा हूँ क्या, मा, माम शिंचेन, इधर आजाओ बेटा मैं डैट के साथ रहूँगा, आपकी पार्टी बोरिंग है माम वहाँ मुझे नींदा रही है अरे, मिसस नोहारा, आप कैसी है, बहुत दिनों बाद मिली, वहाँ आपकी पार्टी कैसी चल रही है ये मेरे पती के बोस है, ये भी हमारे साथ खाना खाएंगे आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, मिसस नींदा अच्छा तो आप स्कूल में पढ़ाती क्या है, बताएंगी प्लीज मैं हिंदी पढ़ाती हूँ अरे, हिंदी की टीचर तो मैं हूँ और माथसुजा का मैम तो पीटी की टीचर है सुनो नैनी, तुम्हारी मॉम अभी तक नहीं आये मैं भी उनी का वेट कर रहे हूँ बिताने वाले हैं, मज़ा आ गया वाकिया आज तो वैसे आप भी कुछ कहिए ना योशी नागा मैम प्रिंसिपल सर, आप हम लोगों को यहां पर खाना किलाने के लिए लेकर आया, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया आपने आने वारे नए साल में नया क्या करने का सोचा है यह तो बताइए जरा मुझे मैं इस बार बच्चों की पीटी की क्लास भी लेना चाहती हूँ सर, चाठ चाठ डाय ना मताई है, मेरे आपको क्या हुआ डाड मेरे सभी दोस्तों को मेरी तरफ से नया साल मुबारक हो